तो बात चल रही थी कि जी कॉरपोरेशन की डेफिनेशंस की, तो ये हम कॉरपोरेशंस की डेफिनेशंस देख लेते हैं। जस्टिस लैंडले डिफाइंस करते हैं कंपनी को कि जी an association of many persons who contribute money or money worth to a common stock. मतलब एसोसिएशन कहते हैं अंजुमन को, तो मतलब कि एक ऐसी अंजुमन, एक ऐसे मतलब आपस में लोगों का मिल जाना और फिर उनका पैसों को एक जगह <coughs> लगाना और फिर उन या फिर उन पैसों के उन पैसों की कीमत के बराबर के कॉमन स्टॉक, कॉमन स्टॉक कहते हैं सिक्योरिटी को that represents ownership of the company, मतलब कि कंपनी की ऑनरशिप को वो रिप्रेजेंट करते हैं। And invest it in some trade or business, और फिर हम उसको इन्वेस्ट कर देते हैं या किसी तजारत में या फिर किसी बिजनेस में, ठीक है। And who share the profit and loss arising therefrom, और जो कुछ या तो उसमें नफ़ा होता है उस बिजनेस में या फिर उसमें नुकसान होता है, तो वो दोनों uh, मतलब वो बंदे आपस में कंट्रीब्यूट करते हैं, शेयर करते हैं। The common stock so contributed is denoted in money and is capital of the company. Common stock को हम जो कंट्रीब्यूट करते हैं पर्सन्स, तो उसको हम डिनोट करते हैं पैसों से, denoted in money and is capital of the company, और वो कंपनी का सरमाया होता है। The person who contributed or to whom it belongs the are member. जो बंदे इस कंपनी में, ये जस्टिस लैंडले कहते हैं कि जो लोग कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं, चाहे वो पैसे करें या कॉमन स्टॉक करें, वो कंपनी के मेंबर्स कहलाते हैं। The proportion of capital to which each member is entitled in his share, share are always transferable. Share जो होते हैं uh, वो एक मतलब वो कहते हैं कि एक ऐसे कैपिटल में उसको डिवाइड कर देना मेंबर्स पे, मेंबर्स पे उस कैपिटल को डिवाइड कर देना, मतलब कि इतना इतना इस बंदे का शेयर है, मतलब एक बंदे ने काफ़ी ज़्यादा शेयर्स खरीदे होंगे, एक बंदे ने कम खरीदे होंगे, तो उस प्रोपोर्शन से हम उस लोगों को कर देते हैं कि जी इसकी इतनी कंट्रीब्यूशंस हैं, इसकी इतनी कंट्रीब्यूशंस हैं। और शेयर्स आर ऑलवेज ट्रांसफरेबल, हम हमेशा शेयर्स को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, मतलब कि एक बंदा है वो अब नहीं रखना चाहता था, वो दूसरे बंदे को दे देगा, तो इस तरह शेयर ट्रांसफरेबल होते रहते हैं। All thought although the right of transfer them is often more or less restricted, तो इसमें ज़्यादातर रिस्ट्रिक्शंस होती भी हैं और नहीं भी होती। According to chief justice John Marshall, chief justice हैं जॉन मार्शल, ये uh, कहते हैं कि a corporation is an artificial being invisible, intangible and existing only in the contemplation of the law. Artificial कहते हैं मसनूई, ठीक है, इनविजिबल कहते हैं पोशीदा को, एंड इनटेंजिबल जिसको हम हाथ ना लगा सकें।
तो वो कहते हैं कि ये एक ऐसी मसनूई जो नज़र ना आने वाली कॉरपोरेशन, एक ऐसी मसनूई जो नज़र ना आने वाली, जिसको हम हाथ नहीं लगा सकते, and existing only in the contemplation, contemplation कहते हैं गौर फ़िक्र के साथ, ठीक है, जिसको सिर्फ हम गौर फ़िक्र के आ, कर सकते हैं जिसके वजूद को कानून के तहत। Being the mere creature of law, इसको कहते हैं कानून के सिर्फ गौर फ़िक्र में ही मौजूद, महज कानून की सिर्फ मखलूक होना, ये सिर्फ कानून की एक मखलूक होती है corporation. It possesses only those properties which the charter of its creation confers on it. इसके पास सिर्फ वही खसूसियात होती हैं जो इसका चार्टर या जो उनको तख्लीक इसकी अता करती।